हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Neelam food Masti चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर से मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ नए kitchenhacks जो कि आपकी रोज़ की लाइफ में बहुत ही यूज़फुल रहेंगे। ये आपके काम को आसान बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। ये kitchenhacks आपके काम को आसान बनाएंगे ही और आपको थोड़ा सा फ्री का टाइम भी देंगे, जिसमें आप अपने घर के साथ में मस्ती मज़े कर सकते हैं। चलिए पहला हैक, अगर आपकी रखी हुई रोटियों में चींटियाँ आ जाती हैं तो इन चींटियों से बचने के लिए आपको एक लहसुन की गांठ इस रोटी के डिब्बे में रख देनी है। अगर आपको ये गांठ ना रखनी हो तो आप रोटी के डब्बे के चारों तरफ लहसुन को छीलकर एक गोला बना सकते हैं। इस गोले को क्रॉस करके कोई भी चींटी या लाल चींटी इस रोटियों में नहीं आएगी। अगर आपको हमारा ये पहला हैक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलेगा। चलिए अब हम आपके सामने लाए हैं अपने किचन का एक दूसरा हैक। आपने सुना होगा कि आम के आम गुठलियों के दाम, ये मुहावरा इस हैक पे बहुत ही अच्छा फिट बैठेगा। चलिए दूसरा हैक ये है कि आप केले खाते हैं तो छिलकों को फेंक देते हैं, लेकिन यहाँ पे छिलकों को फेंकना नहीं है। इन छिलकों को लेकर आपको मिक्सी जार में कट करके डाल देना है। इस मिक्सचर को आप यूज़ कर सकेंगे। इस मिक्सचर जार में आपको चावल, आधी कटोरी चावल डालने हैं और स्वाद अनुसार नमक डालना है, आधा चम्मच लाल मिर्च डालनी है। आप अगर गरम मसाला डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। दो लाल मिर्च और कुछ लहसुन की कलियां और थोड़ा सा पानी डाल के आप इसका एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। जब ये पेस्ट तैयार हो जाए तो एक कटोरी में इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। फिर चलिए इस पेस्ट से हम एक बहुत ही अच्छी चीज़ बनाएंगे। इसमें आप अगर चाहें तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड है। फिर कढ़ाई में ऑयल को मीडियम हॉट करना है। फिर इसमें इसी मिक्सचर की पकौड़ियाँ बना के डाल देनी है और जब ये पकौड़ियाँ हमारी गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी एक साइड से, फिर हम इन पकौड़ियों को पलट देंगे। जब ये दोनों साइड से हमारी पकौड़ियाँ अच्छे से बन जाएंगी और पक जाएंगी, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रंची, तब इन पकौड़ियों को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस पकौड़ियों को आप हरी या लाल चटनी के साथ खा सकते हैं। आपका जैसी भी चटनी पसंद है, आप उस चटनी के साथ खा सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वाला हैक पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और शेयर भी अपने फ्रेंड्स के साथ में करिए ताकि वो केले के छिलकों को ना फेंकें। चलिए फ्रेंड्स, अब हम आपके सामने लेकर आए हैं तीसरा हैक। अगर आपके चावल में कीड़े हो जाते हैं या घुन आ जाते हैं तो इन कीड़ों से बचने के लिए आपको अपने चावल की टंकी में कुछ तुलसी की पत्तियाँ चारों तरफ फैला देनी है और इनको चला देना है। इन तुलसी की पत्तियों की स्मेल से कोई भी कीड़ा चावलों में नहीं पनपेगा, ना ही कोई घुन आएगा। अगर आपको ये हमारा हैक पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और हमारी वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया आप इन्हें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए ताकि ये हमें लाइक कर सकें। चलिए एक और हैक है किचन का, जो कि आपको ये भी बहुत हेल्पफुल होगा। आपको अगर सूखी खटाई पसंद है, जो कि आप दाल में डालते हैं और खटाई को सुखाकर आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी इसमें कीड़े पड़ जाते हैं, तो इन कीड़ों से बचने के लिए आपको सूखी खटाई की कलियों में नमक डाल देना है और इस नमक को, नमक वाली कलियों को किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, तो इस सूखी खटाई में आपके कीड़े नहीं पड़ेंगे। अगर आपको ये हमारा वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए। आप इस वीडियो पे जितने ज़्यादा लाइक करेंगे उतना ही मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसी तरीके के और नए वीडियो बनाने का। अगर आपको हमारा ये चैनल अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।